नमस्कार, विशेष मुलाकात में आप सभी का स्वागत है। अब कार्यक्रम का नाम विशेष मुलाकात है तो जाहिर सी बात है कार्यक्रम में जो होंगे वो भी कुछ विशेष ही होंगे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Roshan Lal Gorakhpuria जी की। उनके बारे में ज़रूर आपको हम थोड़ा बताना चाहेंगे कि वो Delhi Assam roadways corporation limited के डायरेक्टर हैं। इसके साथ ही Transrail logistic limited के वाइस चेयरमैन हैं। और आपको जरूर बता देना चाहेंगे कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव समिति पंजाबी बाग के अध्यक्ष हैं और इसके साथ साथ बांके बिहारी चैरिटेबल ट्रस्ट के भी अध्यक्ष हैं। और इसके साथ ही बहुत सारी संस्थाओं से ये जुड़े हुए हैं, जैसे कि maharaja agrasen hospital पंजाबी बाग और अग्रोहा मेडिकल कॉलेज हरियाणा। और इसके साथ साथ all India transport welfare association में एक्स चेयरमैन भी रह चुके हैं। आइए बात करते हैं गोरखपुरिया जी से। गोरखपुरिया जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी।
जैसे कि हमने अपने व्यूअर्स को, अपने दर्शकों को बताया कि आप एक बहुत बड़े व्यवसायी हैं, ये तो पता ही चलता है, लेकिन हम आपसे जरूर सुनना चाहेंगे कुछ आपकी Delhi Assam roadways corporation limited के बारे में।
हमारी कंपनी की शुरुआत मेरे पिताजी ने 1957 में गांव गोरखपुर में एक ट्रक लेकर शुरुआत की थी।
जी।
वही कंपनी एक ट्रक से स्टार्ट चली शुरू हुई थी। आज देश की पहली 10 कंपनियों में शुमार होकर, जिसमें 5000 ट्रक जो हमारी कंपनी में जुड़े हुए हैं और 1200 करोड़ की हम अमूमन साल की टर्नओवर करते हैं, जो देश की पहली एक दो ट्रांसपोर्टों के द्वारा की जाती है।
जी। जी जी बिल्कुल। और यहीं अगर हम बात करते हैं Transrail logistic limited की, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी हमारे दर्शकों को जरूर दें।
ये हमारी कंपनी की 100% सब्सिडरी है, जिसका मैं वाइस चेयरमैन हूँ। ये Kolkatta और बम्बे की रूट पर चलती है, जिसमें अभी हमने एक ट्रेन लेकर आने वाले समय में हम समझते हैं कि 10 ट्रेन 2010 में हमारी कंपनी की होगी।
जी।
जो देश में प्राइवेटाइजेशन की तरफ जो देश चला है, उसमें ये शुरुआत ट्रांसपोर्ट जो हमारे ट्रक के द्वारा हो रही थी, जो 80% ट्रक के द्वारा होती है, 20% रेल के द्वारा होती है।
जी। जी।
जो आने वाले समय में लगता है देश की प्रोग्रेस में ये एक मील का पत्थर साबित होगा और सरकार की दूरदर्शिता का ये एक आने वाली जनता को सस्ता माल, समय पर माल ये मिलने की सरकार के साथ हम सहयोगी हैं।
जी बिल्कुल। जी, आपसे हम ज़रूर जानना चाहेंगे क्योंकि आप एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं और हमने जितना आपके बारे में पढ़ा है, ये पढ़ा है कि आपका जो धर्म की तरफ है एक अलग ही नज़रिया है, आपका झुकाव बहुत ज़्यादा है धर्म की तरफ, ये कैसे?
मैं इसके बारे में बराबर मैं खुद ही सोचता हूँ, आखिर मैं धर्म की तरफ ऐसे कैसे चला। तो मैंने अपने आप को देखा कि बचपन में मेरे मामा जी के पार्टनर एक सरदार जी थे, सरदार सुख सुखदेव सिंह जी, उनसे मेरे को Sikhism के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती रही।
जी।
इधर में मेरे ऑफिस में मेरे जनरल मैनेजर muslim थे, अबुल खैर, उनसे muslim धर्म के बारे में मैं सुनता रहा। फिर एक पिताजी के साथ और हमारे बिजनेस क्लाइंट थे जे के माइकल, तो christian के धर्म के बारे में जानकारी हुई।
जी।
hindu मैं हूँ, इसलिए माता पिता गुरुओं से और धर्म के बारे में जानकारी मिलती है।
बिल्कुल।
तो अचानक एक दिन मेरे ऑफिस में देखा, चार हमारे चैम्बर थे, साथ में बैठे थे, hindu muslim sikh ईसाई चारों बैठे थे।
जी।
बोले ये चार एक ऑफिस में एक साथ बड़े प्रेम से बैठ सकते हैं, तो ये देश दुनिया आपस में धर्म से क्यों लड़ रही है?
बिल्कुल।
और जबकि हम सुनते आ रहे हैं कि धर्म कभी लड़ने की नहीं कहता, फिर धर्म के नाम पर हम क्यों लड़ रहे हैं?
जी।
तो मैंने ये देखा ये धर्म नहीं है, फिर ये स्वार्थ सिद्धि का एक साधन बना हुआ है और अपनी अपनी रोटियां सेकने का हम धर्म को इस्तेमाल करते हैं, जबकि धर्म की अपनी पवित्रता को कोई नकार नहीं सकता। परंतु ये हुआ क्यों, कैसे हुआ? तो मैंने इसी चलते हुए Bible पढ़ी, कुरान पढ़ी, Ramayana में देखता रहा, राम जी के बारे में जीवन को देखता रहा।
जी।
फिर इधर देखते देखते मैंने bhagwat geeta पढ़नी शुरू की और आज पढ़ते पढ़ते मैं 69 बार पढ़ चुका हूँ और नई नई भाषा, नई नई सोच मेरे को bhagwat geeta से मिलती है।
जी।
तो मैंने ये सोचा कि धर्म का प्रचार, ज्ञान का प्रचार इस दुनिया में किया जाए।
जी बिल्कुल।
परमात्मा ने ना तो सरहदें बांटी ना आसमान बांटा, परंतु हमने जो बांटा तो इसके पीछे कहीं ना कहीं हमारी स्वार्थ है और कहीं ना कहीं अज्ञानता है।
बिल्कुल। जी, जैसे कि आप एक विश्लेषक हैं तो हम आपसे ज़रूर जानना चाहेंगे, इतनी किताबें आपने पढ़ी हैं, उनका निचोड़ आपकी तरफ से क्या है?
देखिए, एक हरफ दो तरफ। अगर कुरान में अगर एक आतंकवादी पढ़ेगा तो कुरान आतंकवादियों को दूसरों को मारने की बात कहती है।
जी।
अगर एक ज्ञानी, धार्मिक और भक्त कोई पढ़ेगा तो कुरान आपको islam में सब दुनिया को भाईचारे की बात करेगी। पर पढ़ने का नजरिया अलग हो गया।
बिल्कुल।
अगर आतंकवादी आज है तो इस्लामिक है, और islam मान लीजिए हम आज तक सुनते आए हैं कि islam भाईचारे का दूसरा नाम है, फिर आतंकवादी फिर इस्लामिक कैसे हो सकता है?
जी बिल्कुल।
इधर गुरु गोबिंद सिंह जी ने धर्म की परिभाषा दी, राज करेगा खालसा, सवा लाख से एक लड़ाऊं, सवा लाख से एक लड़ाऊं। गुरु गोबिंद सिंह जी ने कहा, क्या एक व्यक्ति सवा लाख से लड़ सकता है?
जी।
कहीं लॉजिक नहीं मिलता। परंतु मैंने कुरान पढ़ी, कुरान के पवित्र एक आयत में लिखा हुआ है, बीस मुस्लिम दो सौ Kafir, सौ मुस्लिम हजार Kafir, उस पर तुम जीत करोगे, तुम्हारी जीत होगी। तुम घर से निकलो, जाहिलों की तरह पड़े मत रहो। तो यहाँ Kafir कौन हुआ? जबकि हम ये समझते हैं Kafir मूर्ति पूजक को कहा गया है, जबकि Kafir एक झूठे और मक्कार को कहा गया है। अगर एक सच्चा इंसान जब लड़ने के लिए निकलेगा धर्म के लिए, उसके सामने बीस के मुकाबले में सौ मक्कार हो, सौ के मुकाबले में हजार मक्कार हो, तो एक सच्चा आदमी इसे है। ये जब धर्म घटता गया तो तीन सौ साल, मतलब आज गुरु गोविंद सिंह जी तीन सौ साल पहले ये बात कही, जबकि कुरान में चौदह सौ साल पहले ये बात कही गई।
जी।
तो इसका मतलब हजार साल में धर्म कितना गिर गया। जो परसेंटेज बीस के मुकाबले में दो सौ की थी, सौ के मुकाबले में हजार की थी, वो एक के मुकाबले में सवा लाख हो गया।
जी।
तो यहाँ सवा लाख, अगर सच्चा एक आदमी सवा लाख झूठों से लड़ सकता है, ये गुरु गोबिंद सिंह जी ने ये बात कही।
जी बिल्कुल। आपने अभी कुछ देर पहले कहा कि आपने Geeta का जो पाठ है वो कई बार पढ़ा है। आपके अनुसार Geeta का सार क्या कहता है?
देखिए, धर्म और कर्म हम एक मानते हैं, Geeta धर्म और कर्म को एक नहीं मानती है, एकदम अंतर है, दिन रात और जमीन आसमान का अंतर है।
जी।
धर्म ब्राह्मण है, श्रेष्ठ है, कर्म शूद्र है, छोटा है। जब नहीं जानते तो कर्म तो हम सांस लेते हैं, कर्म करते हैं, तो कर्म की जो परिभाषा शूद्र में गई है। फिर हमारे चार वर्ण हैं, चार वर्णों में एक क्षत्रिय है जो धर्म की रक्षा करता है, वैश्य है जो कर्म का पालक है। ये चार वर्ण धर्म के अपने आप में डिवाइड किए हुए परमात्मा के द्वारा, वेदों के द्वारा किया गया है। ये धर्म की परिभाषा दे रहे हैं।
जी बिल्कुल।
ये चार वर्ण और चार धर्म।
जी गोरखपुरी जी, आप कुछ बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को कि किस तरह से धर्म का पालन हर इंसान को अपनी अपनी तरफ से करना चाहिए?
देखिए, धर्म के पालन के बिना तो गति है ही नहीं। जैसे महाभारत में युधिष्ठिर धर्म का प्रतीक है, अर्जुन कर्म, कर्म का प्रतीक है, भीम बल का प्रतीक है, नकुल ज्ञान का प्रतीक है, सहदेव सेवा का प्रतीक है। हर चीज में प्रतीक दिए गए हैं और इस प्रतीकों के द्वारा हम अपने धर्म को समझ सकते हैं कि मेरा धर्म क्या है। एक शूद्र का सेवा का धर्म, एक ब्राह्मण का ज्ञान का धर्म, एक क्षत्रिय का रक्षक का धर्म और एक वैश्य का है मतलब पालन करने का। जो एक चीज पैदा हुई है कहीं पर, उसको सही जरूरतमंद के पास पहुंचाना उस वैश्य का कर्म है।
जी बिल्कुल। गोरखपुरी जी, आज आपके साथ बात करने के बाद धर्म और कर्म की एक नई परिभाषा हमने भी सुनी है और अब इसी के साथ वक्त हो चला है लेने का अपने दर्शकों से इजाज़त, लेकिन हम ज़रूर चाहेंगे कि आने वाले समय में इस तरह की ज्ञानवर्धक बातें आप हमें ज़रूर बताते रहें। हमारे आज के इस कार्यक्रम विशेष मुलाकात में इतना ही। इसी विशेष मुलाकात के साथ हम जल्द ही दोबारा हाजिर होंगे। अब लेना चाहेंगे इजाज़त। नमस्कार।